ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि एसयूवी ने इंडियन मार्केट को डोमिनेट कर रखा है। यहाँ पर एसयूवीज हर सेगमेंट में अवेलेबल है। आप चाहे माइक्रो एसयूवी की बात करो, कॉम्पैक्ट एसयूवी की बात करो, मिड साइज या फिर फुल साइज एसयूवी, यहाँ पर हर बजट में आपके लिए एसयूवीज मौजूद है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे पूरे साल भर में सबसे ज्यादा बिकने वाली एसयूवीज की, यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2023 में सबसे ज्यादा कौन सी एसयूवीज बिकी और उनकी लेटेस्ट अप्रैल 2023 की एक्स शोरूम प्राइस क्या है, वो भी आपको बताने वाले हैं आज इस वीडियो में। शुरुआत करते हैं इस वीडियो की ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पर आने वाली एम जी एस्टर के साथ। फाइनेंशियल ईयर 2023 में 15,601 यूनिट बिके हैं। लेटेस्ट एक्स शोरूम प्राइस दस लाख बावन हजार रुपए से शुरू होती है और अठारह लाख तैंतालीस हजार रुपए तक जाती है। ट्वेंटी फोर्थ पोजीशन पर टाटा की सफारी बीस हजार छह सौ उनसठ यूनिट बिके हैं पूरे फाइनेंशियल ईयर 2023 में। लेटेस्ट एक्स शोरूम प्राइस पंद्रह लाख पैंसठ हजार रुपए से शुरू होती है और पच्चीस लाख दो हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद फॉक्सवैगन टाइगुन भारत की सेफेस्ट एसयूवी इक्कीस हजार सात सौ साठ यूनिट बिके हैं, ग्यारह लाख बासठ हजार रुपए से प्राइस शुरू होती है और टॉप मॉडल के लिए उन्नीस लाख छह हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद Toyota Urban Cruiser 22 position पर बाईस हजार एक सौ अट्ठावन यूनिट बिके हैं और, और इसको डिसकंटिन्यू भी कर दिया गया है। जब ये मार्केट में अवेलेबल थी तो नौ लाख दो हजार रुपए से प्राइस शुरू होकर के ग्यारह लाख तिहत्तर हजार रुपए तक जाती थी। इसके बाद Toyota Urban Cruiser Hyryder इक्कीसवें पोजीशन पर बाईस हजार आठ सौ उनतालीस यूनिट बिके हैं इसके फाइनेंशियल ईयर 2023 में। इसकी प्राइस की बात करें तो दस लाख अड़तालीस हजार रुपए तक प्राइस शुरू होती है और उन्नीस लाख उनचास हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद स्कोडा की कुशाक 20 पोजीशन पर भारत की सेफेस्ट एसयूवी 25,300 यूनिट बिके हैं इसके फाइनेंशियल ईयर 2023 में। ग्यारह लाख उनसठ हजार रुपए तक इसकी प्राइस शुरू होती है और उन्नीस लाख उनहत्तर हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद एमजी हेक्टर पच्चीस हजार पांच सौ पिछहत्तर यूनिट बिके हैं इसके फाइनेंशियल ईयर 2023 में। चौदह लाख तिहत्तर हजार रुपए तक प्राइस शुरू होकर के बाईस लाख नौ हजार रुपए तक जाती है और इसके सिक्स और सेवन सीटर वाले वेरिएंट की प्राइस सत्रह लाख पचास हजार रुपए से शुरू होकर के बाईस लाख उनासी हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद hyundai की अल्कजार छब्बीस हजार छह सौ छियानवे यूनिट बिके हैं और ये एटीन पोजीशन पर आई है फाइनेंशियल ईयर 2023 में। सोलह लाख सतहत्तर हजार रुपए तक प्राइस शुरू होकर के इक्कीस लाख तेरह हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद रेनो की काइगर 17 पोजीशन पर छब्बीस हजार सात सौ चौंसठ यूनिट्स बिके हैं और छह लाख पचास हजार रुपए तक इसकी प्राइस शुरू होती है और ग्यारह लाख तेईस हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद टाटा की हैरियर तीस हजार छह सौ तैंतीस यूनिट बिके हैं, पंद्रह लाख रुपए से प्राइस शुरू होती है इस five seater mid size SUV की और चौबीस लाख सात हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद toyota की फॉर्च्यूनर एक seven seater full size SUV है, तीस हजार छह सौ अट्ठासी यूनिट्स बिके हैं और प्राइस शुरू होती है बत्तीस लाख अट्ठावन हजार रुपए से और पचास लाख चौंतीस हजार रुपए तक जाती है। फोर्टीन पोजीशन पर nissan मैग्नाइट बत्तीस हजार पांच सौ छियालीस यूनिट बिके हैं। nissan मैग्नाइट के सब फोर मीटर एसयूवी है, इकलौती nissan की तरफ से ऑफरिंग है इंडिया के अंदर, किक्स को बंद कर दिया गया है। मैग्नाइट की प्राइस छह लाख रुपए से शुरू होकर के दस लाख छियासी हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद mahindra की thar एक off roader life style SUV सैंतालीस हजार एक सौ आठ यूनिट्स बिके हैं फाइनेंशियल ईयर 2023 में, दस लाख पचपन हजार रुपए तक प्राइस शुरू होती है और सोलह लाख अठहत्तर हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद maruti suzuki ग्रांड विटारा इक्यावन हजार तीन सौ पंद्रह यूनिट्स बिके हैं ग्रांड विटारा के, दस लाख सत्तर हजार रुपए तक प्राइस शुरू होकर के उन्नीस लाख पिचानवे हजार रुपए तक जाती है। इलेवन पोजीशन पर XUV three double O इकसठ हजार तीन सौ छियासी यूनिट्स बिके हैं XUV three double O के। आठ लाख इकतालीस हजार रुपए से प्राइस शुरू होकर के चौदह लाख साठ हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद XUV seven double O छियासठ हजार चार सौ तिहत्तर यूनिट्स बिके हैं, चौदह लाख एक हजार रुपए से प्राइस शुरू होती है और छब्बीस लाख अट्ठारह हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद mahindra की Scorpio, Scorpio N ninth position पर सत्तर हजार चार सौ छियासी यूनिट बिके हैं फाइनेंशियल ईयर 2023 में। mahindra स्कॉर्पियो क्लासिक की प्राइस तेरह लाख रुपए से शुरू होकर के सोलह लाख इक्यासी हजार रुपए तक जाती है और स्कॉर्पियो एन की प्राइस तेरह लाख पांच हजार रुपए से शुरू होकर के चौबीस लाख बावन हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद kia सोनेट एट पोजीशन पर सब फोर मीटर SUV है, चौरानवे हजार छियानवे यूनिट्स बिके हैं, सात लाख उनासी हजार रुपए से शुरू होकर के इसकी एक्स शोरूम प्राइस चौदह लाख नवासी हजार रुपए तक जाती है। सेवन पोजीशन पर kia seltos एक लाख का आंकड़ा छू लिया है इस फाइनेंशियल ईयर, एक लाख एक सौ बत्तीस यूनिट बिके हैं seltos के, मिड साइज SUV है। इस साल जून के आसपास इसका अपडेटेड वर्जन भी आ सकता है। दस लाख नवासी हजार रुपए से प्राइस शुरू करके उन्नीस लाख पैंसठ हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद mahindra की बोलेरो एक लाख पांच सौ सतहत्तर यूनिट बिके हैं इसके फाइनेंशियल ईयर 2023 में। बोलेरो की प्राइस नौ लाख अठहत्तर हजार रुपए से शुरू होकर के दस लाख उनासी हजार रुपए तक जाती है। बोलेरो न्यू की प्राइस शुरू होती है नौ लाख तिरसठ हजार रुपए से और बारह लाख चौदह हजार रुपए तक जाती है। फिफ्थ पोजीशन पर hyundai की venue एक सब फोर मीटर SUV है। लास्ट ईयर अपडेट्स मिले हैं, एक लाख बीस हजार छह सौ तिरपन यूनिट्स इस फाइनेंशियल ईयर इसके बिके हैं। सात लाख बहत्तर हजार रुपए तक प्राइस शुरू होती है और तेरह लाख अट्ठारह हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद टाटा की Punch fourth highest selling SUV एक लाख तैंतीस हजार आठ सौ उन्नीस यूनिट के साथ में। अप्रैल 2023 की लेटेस्ट एक्स शोरूम प्राइस छह लाख रुपए से शुरू होती है और इसके टॉप वेरिएंट के लिए नौ लाख सैंतालीस हजार रुपए तक जाती है। थर्ड पोजीशन पर maruti suzuki brezza एक लाख पैंतालीस हजार छह सौ पैंसठ यूनिट्स बिके हैं brezza के। यहाँ पर इसकी प्राइस शुरू होती है आठ लाख सत्ताईस हजार रुपए से और चौदह लाख तेरह हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद hyundai creta एक लाख पचास हजार तीन सौ बहत्तर यूनिट्स बिके हैं इस फाइनेंशियल ईयर 2023 में। hyundai creta की प्राइस दस लाख सतासी हजार रुपए से शुरू होकर के टॉप वेरिएंट के लिए उन्नीस लाख बीस हजार रुपए तक जाती हैं। और नंबर वन पोजीशन पर फाइनेंशियल ईयर 2023 में टाटा नेक्सॉन एक लाख बहत्तर हजार एक सौ अड़तीस यूनिट के साथ में। टाटा नेक्सॉन ने लास्ट ईयर काफी महीनों तक राज किया number one best selling SUV की लिस्ट में और फाइनेंशियल ईयर 2023 में देखा जाए तो भी ये नंबर वन SUV बनी हुई है। सात लाख उनासी हजार रुपए तक प्राइस शुरू होती है और इसके टॉप वेरिएंट के लिए प्राइस चौदह लाख पैंतीस हजार रुपए तक जाती है। और अगर आप छह महीने पहले की प्राइस को आज से कंपेयर करोगे तो एक बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा और आने वाले महीनों में भी आपको back to back price hike देखने को मिलते रहेंगे। और आपके लिए Sunday Car News एपिसोड में और भी प्राइस हाइक वाली जानकारी भी दे देंगे हम आपको, जो कल सुबह नौ बजे वीडियो आएगा। फिलहाल इस वीडियो के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.